Hello guys, welcome back to my channel. तो I hope आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, आज मैंने मॉर्निंग से मॉर्निंग से अपना vlog स्टार्ट किया है। सॉरी, पता नहीं क्या मुँह से निकल गया था, बट फिर मैंने कहा चलो, मुझे इतनी कोई भूख लगी हुई थी, ये साढ़े आठ बजे का टाइम था, तो मुझे इतनी भूख लगी हुई थी, मैंने कहा चलो जल्दी से नाश्ता किया जाए। तो मैं सिंपल सा ऑमलेट बनाती हूँ, क्योंकि चाय वाय तो देन मुझे पीनी नहीं होती। फिर ये चिकन जो है, ये मैंने जल्दी उठी थी तो मैंने नौ बजे इसको मसाला वसाला ऐड करके मैंने रख दी थी। मैंने कहा चलो अब ये पकाऊँ, क्योंकि हमारे घर वालों को आज फरमाइश थी चिकन क्रिस्पी राइस की, तो मैंने कहा चलो ठीक है, क्योंकि ये इतनी कोई अच्छी, इतनी अमेजिंग डिश होती है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर यहाँ पे गर्म पानी में ये शिमला मिर्च ऐड, ये गोल वाली लौंगी मिर्चें डाल दी और ये जो शिमला मिर्च है फिर इसको छोटा छोटा कट कर दिया, क्योंकि ये चावलों में डलेगी। फिर यहाँ पे जो वो चटनी थी फिर इसको ग्राइंड कर दिया है। ग्राइंड करने के बाद ये लहसुन थोड़ी सी ब्राउन करने के लिए रख दिए। अब दो मिनट सिर्फ इसको पकाएंगे ये चटनी ऐड करके। इसमें कॉर्नफ्लावर होता है, टाटरी होती है, अजीनोमोटो होता है और थोड़ा सा नमक डालते हैं। इतनी कोई अमेजिंग पकती है ना, मैं आपको क्या ही बात बताऊँ। फिर यहाँ पे मेरी सिस्टर को बहुत क्रेविंग हो रही थी सवैयों की, तो उन्होंने कहा आज जो है लंच में सवैयाँ भी बनाए जाए, क्योंकि बहुत हमारे घर वालों को बहुत ही सवैयाँ पसंद है। तो फिर मेरी अम्मी ने कहा चलो ठीक है बना लो। तो फिर यहाँ पे मेरी सिस्टर सवैयाँ पका रही थी, क्योंकि मुझे तो बिल्कुल भी सवैयाँ पसंद नहीं है, क्योंकि मैं मीठे से दूर भागती हूँ। मुझे पता नहीं क्यों मीठे से एक चिढ़ होती है ना, वो कह लो, क्योंकि चाय वाय भी मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद, मीठा भी मुझे नहीं पसंद। हाँ, मुझे चटपटी चीज़ें खिला दो, वो मैं बहुत शौक़ से खाती हूँ। और यहाँ पे ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था, क्योंकि जब तक ऑयल गरम नहीं होता तो आप सवैयाँ ऐड नहीं करते हो। फिर यहाँ पे ऑयल गरम हो गया था, तो फिर यहाँ पे सवैयाँ ऐड कर दी मैंने इसमें। अब इसको हल्के हल्के बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको पकाएंगे, क्योंकि सवैयाँ तो फिर चिपक जाती हैं तो फिर बुरी लगती हैं, तो इसको आराम आराम से पकाना पड़ता है। और यहाँ पे फाइनली माशाल्लाह सवैयाँ बन के रेडी हो चुकी थी, क्योंकि सवैयाँ तो दो से पाँच छः मिनटों में पक जाती हैं, क्योंकि सवैयों में इतनी मेहनत नहीं होती। फिर यहाँ पे मेरे सिस्टर की तबीयत ठीक नहीं थी, मेरे सिस्टर डॉक्टर के पास गई थी, तो फिर वहाँ से इतनी सारी कोई मेडिसिन दे देते हैं ना डॉक्टरों को, तो बस क्या है पर्चा भर के दे देते हैं। और यहाँ पे फिर मैंने अपने लिए थोड़ी सी चीज़ें मंगा ली थी। यहाँ पे फिर चिप्स भी मैंने काट कर रख लिए थे। और यहाँ पे देन आधी बोटियाँ बन के रेडी हो चुकी थी, आधी बन रही थी। और यहाँ पे चावल जो मैं दो घंटे पहले भिगो देती हूँ, शिमला मिर्च और गरम मसाला डालते हैं, इसमें सिंपल चावल होते हैं। फिर यहाँ पे मैंने चावल इसमें ऐड कर दिए थे। फिर हल्के हल्के फ्राई चमचे से मैं मिला रही थी, क्योंकि ज़्यादा तेज़ मिलाने से चावल टूट जाते हैं। सेवल सेला चावल को सॉरी सेला चावल को बहुत एहतियात से मिलाना पड़ता है, क्योंकि फिर टूट जाते हैं तो फिर हलवा बन जाता है, तो फिर अच्छे नहीं लगते ना, तो इसलिए इसको इतनी प्यार से पकाया जाता है। और ये माशाल्लाह माशाल्लाह इतनी कोई अमेजिंग और इतनी कोई अच्छी यार ये डिश कह लो आप, ये बड़े बड़े रेस्टोरेंट से मिलती है। आप भी ट्राई कीजिएगा, आपके घर वाले तो आपके दीवाने ही हो जाएंगे।
जैसे कि मेरे घर वाले मेरे दीवाने हैं, मुझे इतना कोई फोर्स करते हैं कि ये डिश बनाओ। यार मेहनत बहुत होती है, लेकिन इतने कोई अच्छे पकते हैं। तो I hope आपको मेरा vlog पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।